Hello students, this is VIDEO NO. 2 of centre of mass. जितना कुछ हमने VIDEO NO. 1 में सीखा था, जनरल बातें की थी हमने सेंटर ऑफ मास को लेके, और मैंने आपको बताया था DISCRETE MASS SYSTEMS क्या होते हैं। अब उस पर हम कुछ प्रॉब्लम्स करेंगे और उसको अंडरस्टैंड करेंगे। और हमने टू मास सिस्टम पे बहुत फोकस किया था, और टू मास सिस्टम में मैंने आपको बताया था एम वन आर वन या M one D one is equal to M two D two, और उसका मीनिंग हमने समझना है। जब हम प्रॉब्लम्स करेंगे तो उसका मीनिंग हमें और बेटर तरीके से समझ आएगा। आपको अगर पोजीशन फाइंड करनी हो तो आप कैसे यूज़ करके उसको फाइंड करते हो वो भी हम अभी देखेंगे। अब जैसे ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया, बिल्कुल सिंपल सा, दो मासेस ले लिए फाइव के जी एंड टेन के जी, एट के जी, उनके बीच में टेन मीटर का डिफरेंस है और मुझे बताना है कि इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ लाई करेगा, इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ लाई करेगा। अब सेंटर ऑफ मास, हाँ इतना मुझे पता है वो एट के पास लाई करेगा, ये मैंने आपको कुछ देर पहले सिखाया। अब मुझे ये डिस्टेंस फाइंड करना है कि ये डिस्टेंस कितना होगा यहाँ से, that is not that difficult part. उसको मैं क्या लिखूंगा, इसको मैं लिख देता हूँ डी वन लिख दो, कुछ भी लिख दो। टेन माइनस डी वन करूंगा तो दूसरा डिस्टेंस आ जाएगा। डी वन को ही हमने ऐसे थोड़ा ना याद करना है कि पीछे से फार्मूला तो वो डी वन था तो वहीं डी वन रहेगा, ऐसा नहीं। तो D one is equal to क्या होगा, ध्यान देना please, D one is equal to होगा फाइव इंटू, ये है important, ten divided by eight, thirteen, fifty upon thirteen is the answer. Fifteen upon thirteen metre is the answer, is the answer. अगर आपको फाइंड करना हो दूसरा, यहां से डिस्टेंस कितना है, ठीक है, वो माइनस कर दो, D two will be equal to fifteen upon thirty, fifty upon thirty minus thirteen minus, sorry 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 sorry, ten minus this, ten minus fifty upon thirteen, answer आएगा एटी, एटी अपॉन थर्टीन। आना ही ज़्यादा था, हमें पहले से मालूम था ये ज़्यादा आएगा, हमें पहले से मालूम था ये ज़्यादा आएगा। तो ये टू मास सिस्टम है जिस पे आपको थोड़ा होल्ड होना चाहिए, जिसको आप जल्दी जल्दी से अच्छे से करके दो तो बेटर रहेगा, लगेगा, ठीक है, इसको अच्छे से करो। This is the next, the next question. अब ये तीन, एक तीन मासेज हैं एम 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 के, इक्विलेटरल ट्राइंगल फॉर्म कर रहे हैं, ठीक है, तीन डिस्क्रीट मासेज हैं, इनका मुझे सेंटर ऑफ मास बताना है कि कहाँ पे लाई करेगा, एग्जैक्ट बताना है कि कहाँ पोजीशन लाई करेगी। फाइन। अब इस तरह का क्वेश्चन आ जाए, कोऑर्डिनेट्स के बारे में कोई बात नहीं की हुई, टू वो वाला टू मास वाला तो फॉर्मूला इसमें लगेगा नहीं, इसलिए यहाँ पे कोऑर्डिनेट वाला सिस्टम हम लगाएंगे। मैं दो मेथड से आपको ये क्वेश्चन करवाऊंगा, आपने अच्छे से अंडरस्टैंड करना है। इसके लिए पहले मैं इन तीनों के कोऑर्डिनेट्स लिखूंगा। पहले मैंने एक्स एक्सिस वाई एक्सिस बना ली अपनी मर्जी से, जहां मर्जी लो, जहां मर्जी लो। आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए कि अगर कोई यहां पे ले तो क्या होगा।
तो आंसर्स कैसे आएंगे, ये आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए, ठीक है। मैं एक ही क्वेश्चन पे इतनी वैरायटी नहीं आपको क्लियर कर सकता आपको, लेकिन अपने कोऑर्डिनेट्स पे अगर होल्ड होगा तो आपको ये समझना पड़ेगा कि हम कैसे करेंगे। आपको खुद ट्राई करना है और मुझे बताना है कि आपके आंसर्स क्या आए, ठीक है। मेरे सिस्टम के लिए हो गया ये ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। तीसरा यहाँ पे डाउट, यहाँ पे ये सामने सामने ये एक प्लेन में बनी हुई डायग्राम है, इसमें तीसरा ज़ीरो लिखने का कोई मतलब नहीं है। ये आपको समझ आना चाहिए, ए कॉमा ज़ीरो बिल्कुल आना चाहिए। इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे ये आपको समझ आनी चाहिए, मैं लिखता हूँ आप समझना, ठीक है। इसके कोऑर्डिनेट देखो, पहले मुझे चाहिए कि ये डिस्टेंस कितना होगा, पहले मुझे चाहिए कि ये डिस्टेंस कितना होगा, ये होगा ए बाई टू, बिल्कुल लिख लो ए बाई टू, लेकिन ये कितना डिस्टेंस होगा इसको कैलकुलेट कर लो, इसको कैलकुलेट कर लो, ये कितना होगा, ये होगा, लगाओ पाइथागोरस लगाओ, ए बाई टू, ये ए बाई टू है, ठीक है, ये ए है तो अंडर रूट ऑफ ए का square minus A, A square by four, यानी कि, यानी कि कितना आएगा, four by, uh, four, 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 four by three, three by four, तो आएगा root three by two A, root three by two A. Calculation पे आपका पूरा होल्ड होना चाहिए, ठीक है। अब ये कैलकुलेशन कैसे की है, जिसको नहीं आती उसे मेरे से पूछना भी नहीं, ठीक है। तो ये आ गया रूट थ्री बाई टू, ये आ गया root three by two A, ठीक है। ये तीनों के कोऑर्डिनेट मुझे पता चल गए। अब क्या निकालना है, X C M, Y C M, X C M और वाई सी एम निकालना है आपने, नथिंग एल्स, कोई घबराने वाली बात नहीं है, आराम आराम से करेंगे और रिजल्ट लाएंगे, ठीक है। ए भी लिखो इधर, ए भी लिखो, ठीक है, root three, root three by two A, ठीक है, हो गया। फिर आप क्या करेंगे, कैलकुलेशन देखो जो मैंने की आपके लिए, ठीक है। एम इंटू ज़ीरो, देखो M into zero, M into A, M into इसका जो कोऑर्डिनेट मैंने लिख के दिया था A by two, X coordinate, अभी एक्स का चल रहा है तो सबके एक्स ही लेने हैं, तो ये जब कैलकुलेशन की तो आंसर कितना आया, A by two, A by two. मैं बताऊंगा अभी आपको ए बाई टू की कहानी भी, बस ये याद रख लो। एक्स सी एम कितना निकाला आपने, ए बाई टू। ये देखो अब मैंने वाई सी एम की कैलकुलेशन की, M into zero, M into zero, दूसरा इसका ज़ीरो ही है ना, और इसका क्या है, इसका दूसरा क्या है, वाई कंपोनेंट, मतलब क्या है जो इसका, अ, वाई, वाई एक्सिस पे क्या कंपोनेंट आया है इसका, root three by two A निकाला था हमने अभी, ठीक है। उधर से कैलकुलेशन की तो वाई सी एम इसके बराबर आया, ठीक है। आप समझना, अब मैं एक बात समझाऊंगा आपको, दोनों वैल्यूज़ हमने रख ली अपने पास, अब मुझे देखना है कि क्या इसके आंसर्स किस तरह से आए और उसको ज़रा अंडरस्टैंड करेंगे ज़रा प्रॉपरली, ठीक है। एक एक चीज़ को ज़रा अंडरस्टैंड करना अच्छे से। आपको थोड़ा सा फील भी करना पड़ेगा कि इसका एक्स सी एम आना, इसका, इसका सेंटर ऑफ मास आना कहाँ था। क्या मैं पहले से सर्टन नहीं था कि यार इधर तो पक्का आएगा, इस लाइन पे, ये जो मैंने येलो कलर की लाइन ड्रॉ की है इधर तो पक्का आएगा, ये आपको फील होना चाहिए, because this, because This figure is symmetrical about this yellow line. आप देखो जरा ध्यान से, तो इसलिए सिमेट्रिकल अबाउट दिस है, तो इसका मतलब यहाँ तो पक्का लाई करेगा, इसके ऊपर तो पक्का लाई करेगा, इसीलिए इसका जो एक्ससीएम आया वो एक्स बाई टू आया। कितना आया? ए बाई टू आया, सॉरी ए बाई टू क्या हुआ कि उसका डिस्टेंस यहाँ से कितना है, ए बाई टू, ठीक है। तो ये मेरे को पहले क्वेश्चन करने से पहले ही मालूम होना चाहिए कि ये आंसर ए बाई टू आएगा, और जिसको मालूम चलेगा, जिसको ये दिख जाएगा, उसका टाइम बचा या नहीं बचा, क्योंकि वो एक्ससीएम तो निकालेगा ही नहीं, वो बोलेगा मैं क्यों निकालूं एक्ससीएम, वो तो पहले से मुझे मालूम है ए बाई टू है। तो ये मुझे समझना, ये मुझे समझ। अच्छा, जिसको ये मालूम होगा, एक और बात आपको बताता हूं, उसको कैलकुलेशन करने के लिए एक और मैंने अभी आपको बोला था घर जाके आप ये एक्सिस चूज करना, ये वाली, फिर उसका आंसर कितना आएगा, फिर उसका आंसर जीरो आएगा। घर जाके करो, आपका एक्ससीएम इसके साथ जीरो आना चाहिए बिल्कुल। आज जो एक्सिस चेंज करेगा तो ऑब्वियसली उसका आंसर एक्ससीएम और वाईसीएम का डिफरेंट आएगा, आंसर सेम नहीं आ सकता कभी भी, आंसर सेम नहीं आएगा। आपको, आपको उससे क्या मतलब है? एक्सिस का मतलब होता है भाई डिस्टेंस कहां से देख रहे हो। जैसे मैं आपको बोलूं जाओ यार उस रूम से जाके मेरी नोटबुक लेके आओ, तो मैं आपको रेफरेंस दूंगा कि भाई वो, वो जो ना लेफ्ट वाली दीवार से, लेफ्ट वाली दीवार से वो वन मीटर के डिस्टेंस पे पड़ी है, तो राइट वाली दीवार से इतनी पड़ी है, किसी और जगह से रेफरेंस ले लो। तो एक्सिस मींस कि रेफरेंस तुम ले रहे हो कि तुम कहां से उसका डिस्टेंस मेजर करना चाहते हो, और X Y Z are the universally accepted things, इसलिए हम एक्स वाई जेड उसको लेते हैं। और उसके बाद, और उसके बाद जब आप ये कैलकुलेशन करो तो आप कहीं पे भी आप एक्सिस ले सकते हो, कहीं पे भी। आप पहले, सबसे पहले ये बात अंडरस्टैंड करने की कोशिश करोगे घर पे बैठ के, ये नहीं प्रैक्टिस किया जा सकता घर पे बैठ के, क्योंकि कोऑर्डिनेट्स आप पढ़ के आए हो और हम जिस स्टेज पे पढ़ रहे हैं, जिस, जिस लेवल पे पढ़ रहे हैं, उस लेवल पे ये सब बातें नहीं की जा सकती कि एक्सिस चेंज करने से एक्ससीएम वाईसीएम तो चेंज होंगे, लेकिन एक्चुअल लोकेशन ये थोड़ा चेंज हो जाएगा, ये तो यही है, ये जो एक्स, ये, ये जो सेंटर ऑफ मास है ये यही है। हाँ, जो एक्स, जो रेफरेंस चेंज करेगा, मैं बोलूंगा मेरी ये वाई एक्सिस है, इसका डिस्टेंस यहां से ए बाई टू है, जो कहेगा मेरा वाई एक्सिस यहां लिया था मैंने सर, दूसरा स्टूडेंट, स्टूडेंट नंबर टू, वो कहता है सर मैंने वाई एक्सिस को यहां लिया था, तो वो कहेगा मेरा एक्ससीएम जीरो डिस्टेंस पे है। कोई कहेगा मैंने यहां लिया सर एक्स, वाई एक्सिस को, वो कहेगा मेरा distance minus A by two है। ये बात आपने समझ। तो क्या इससे आंसर गलत हो गए तीनों के? तीनों के आंसर बिल्कुल ठीक हैं, तीनों का बताने का नजरिया, बताने का रेफरेंस डिफरेंट था। इस बात को अंडरस्टैंड करना इंपॉर्टेंट है कि एक्ससीएम, मेरे एक्सिस चेंज करने से सेंटर ऑफ मास चेंज नहीं हो गया, लेकिन उसका डिस्टेंस तो जो एक्सिस ही चेंज कर देगा तो क्या उसका डिस्टेंस चेंज नहीं होगा? बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा। कोई बोले नहीं भाई, अब ये हमने निकाल लिया, अब जो मैंने अब अभी एक्सीएम बनाया, ये, ये, इसके कोऑर्डिनेट क्या आए, इसके कोऑर्डिनेट क्या आए, मैं लिख देता हूं यहां आपको। इसके कोऑर्डिनेट आए हैं ए बाई टू, जो मेरे को पहले ही मालूम था आने वाला है ए बाई टू, जिसको मालूम होगा वो कभी भी एक्सीएम कैलकुलेट नहीं करेगा, this is expected from you. और दूसरा आया रूट थ्री बाई सिक्स, ए, ये आया, ये इसका कोऑर्डिनेट है। मतलब इसका ये डिस्टेंस अगर कोई आपसे पूछे कि इधर से कितना डिस्टेंस है इसका, ठीक है, तो वो कितना है, root three by six A. और ये डिस्टेंस कितना है, ये डिस्टेंस कितना है, A by two, A by two. अब कोई बोले भाई मैंने नहीं लेनी ये वाली एक्सिस, नहीं लेनी, ये आंसर आ चुका है अब आपका, अब हम सिर्फ एक बस एनालिसिस कर रहे हैं चीज़ों का। कोई बोले नहीं भाई मैं सर मैंने ये एक्सिस, मैंने तो जेड, मैं एक्स एक्सिस इसको लेना चाहता हूँ, भाई एक्स एक्सिस ये लेना चाहता है तो तेरा आंसर जो आएगा वो इधर नेगेटिव आएगा। मैं बताऊं कितना आएगा, A minus root three by six A आएगा और माइनस में आएगा क्योंकि नीचे आया ये। तो ये बातें आपको समझ आनी चाहिए, I expect this, नहीं आएंगी तो हम इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया अभी आपका इसकी कहानी। फिर मैंने आपको बोला था कि इस क्वेश्चन को मैं आपको एक और मेथड से करवाऊंगा, ठीक है। वो देखो कितना इंटरेस्टिंग मेथड है, उसको समझते हैं जरा। अब वो मेथड इसका स्मार्ट मेथड है करने का। क्या करो, ये थ्री मास सिस्टम था, काश टू मास होता तो कितना इजी फॉर्मूला था हमारे पास, ना कोई एक्सिस बनाने का झंझट ना कुछ, तो हम इसको टू मास बना देते हैं। सेंटर ऑफ मास की एक डेफिनेशन कहती है, तुम इन दो मासेस का सेंटर ऑफ मास मैंने निकाला ये ब्लू वाला, और इसको पता क्या लिखूंगा, टू एम। और ये कितने डिस्टेंस पे होगा यहां से, ये बिल्कुल सेंटर में होगा क्योंकि ये एम एम है, इसका फायदा उठाया मैंने एम एम का। कई बार वो जानबूझ के एग्जामिनर आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि तुम स्मार्ट तरीके से करके दिखाओ। अब मेरे, अब मेरा ये टू मास सिस्टम है, ये, ये देखो, अब ये टू मास सिस्टम है और टू मास सिस्टम है और इन दोनों का डिस्टेंस तुम्हें पता होगा क्या है, अभी मैंने निकाला भी था, अभी इन दोनों के बीच का डिस्टेंस मैंने निकाला भी था, A square minus A by two क्या था, root three by A, root three by two A, ये था ना डिस्टेंस इन दोनों का। तो बस खत्म, खत्म हो गया क्वेश्चन। अब देखो मैं बताता हूं कैसे करेंगे, देखो मैं बताता हूं। अब ये टू मास सिस्टम है, ठीक है, टू मास सिस्टम है जिसमें ये टू एम है, ये टू एम कैसे लिख दिया भाई आपने, एम एम को प्लस कैसे कर दिया भाई। Centre of mass is a, is a, is a, is a point where you, you can suppose the whole mass to be concentrated there. मतलब मैंने इसको एक सिस्टम ये माना है, एक सिस्टम मैंने इसको ये माना है। तो ये दो मासेस हैं, इन दो मासेस को अगर मैं एक मास में कन्वर्ट करना चाहता हूं तो कहां रखूं उस मास को, उस मास को सेंटर ऑफ मास पे रखो, किसके, इन दोनों के। और ये बड़े अच्छे मास हैं दोनों, क्योंकि इनका सेंटर ऑफ मास निकालना बड़ा आसान है, वो बिल्कुल इनके सेंटर में आएगा। क्यों भाई, क्योंकि ये दोनों मास इक्वल हैं, इसलिए टू एम आया। जैसे ही ये दो एम आया, मैंने क्या किया, मैंने इन दोनों को एक मास माना, मुझे पता चल गया कि यार इनका जो ये, ये इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है जो मैंने पहले कैलकुलेट कर लिया था, कितना था, root three by two A. और अगर मुझे डिस्टेंस फाइंड करना है इसका, अगर मुझे डिस्टेंस फाइंड करना है कि भाई कहां है सेंटर ऑफ मास, वो इसी लाइन के ऊपर होगा और वो कहां होगा। अब ये मतलब मैंने थ्री मास सिस्टम को टू मास बना दिया, easy method, this is the easy method, this is the thing to do the quick. हमें कोई कोऑर्डिनेट नहीं निकालने, कितना स्यापा डाला, पहले कोऑर्डिनेट लिखो, फिर एक्सीएम अलग निकालो, वाईसीएम अलग निकालो, ये सब देखो कितनी जल्दी कर देगा। इसका आंसर आएगा सीधा सीधा, देखो इसका आंसर आएगा ये जो डिस्टेंस है यहाँ से लेके यहाँ तक का, ठीक है, ये कैलकुलेट करना अगर मैं चाहता हूँ तो मैं क्या लिखूँगा, एम इंटू, आपको मालूम है जिधर से डिस्टेंस फाइंड करना चाहते हो वो वाला नहीं लेना है, दूसरा वाला लेना है, तो M into total, total divided by दोनों का सम, मैं यहाँ लिख देता हूँ, जगह ही नहीं बची वहाँ, M into root three by two A upon three M. देखो आंसर क्या आया, मस्त, ये कट गया और आंसर क्या आया, root three by six A, and this is the answer. सब समझना है, करें क्या, एक ही क्वेश्चन करवा रहा हूं इतनी देर से, लेकिन हमने एक क्वेश्चन के थ्रू लेकिन कितने कॉन्सेप्ट को गैदर किया, ये समझना इंपॉर्टेंट है, ये समझना इंपॉर्टेंट है। ये लो आपका next question, centre of mass बता भाई कहाँ है इसका, ठीक है। अब मेरे को कोई पूछ रहा है कहाँ है इसका, इस बात को जरा अंडरस्टैंड करना, फाइंड सेंटर ऑफ मास का मतलब क्या हुआ भाई, बताओ कहाँ है सेंटर ऑफ मास। अब जो सेंटर ऑफ मास मुझे बताना है, देखो एक सिंपल सी बात होती है ये, जैसे मैंने आपको अभी बुक की एग्जांपल दी कि भाई मैंने आपको बोला जाओ जाओ मैं उस रूम से जाके मेरी बुक ले आओ, ठीक है, तो आप मुझे पूछोगे सर बताओ ना कहाँ है बुक, ठीक है, बहुत मतलब मान लो पूरे रूम के फ्लोर के ऊपर बुक्स ही बुक्स पड़ी है, कौन सी बुक की बात कर रहे हो, कौन कौन सी बुक लाऊं, तो मैं बोलूंगा वो वाली दीवार से इतने डिस्टेंस पे जो पड़ी है वो ले आओ। अब आपको पता चला, यस, यही वो मेरे से मांग रहा है कि भाई अब, अब मैं आपको लेफ्ट दीवार से बताऊं या राइट दीवार से बताऊं या फ्रंट वाली दीवार से बताऊं या पीछे वाली दीवार से बताऊं या छत से बताऊं या फ्लोर से बताऊं, वो मेरी मर्जी। तो वो जब मेरे को पूछ रहा है कि भाई बताओ सेंटर ऑफ मास कहां है, तो तुम कहीं से भी बता सकते हो, याद रखो ये। अभी मैंने एक्सिस की बात भी की आपसे कि भाई जो मर्जी एक्सिस ले लो, और अगर मान लो मैंने एक एक्सिस से निकाल लिया और आपको दूसरे एक्सिस का कोई पूछे तो वो भी आपको आना चाहिए साइमल्टेनियसली। लेकिन सबसे ईजी मेथड इसको करने का, जो मैंने आपके सामने ये क्वेश्चन रखा है, इसको करने का सबसे ईजी मेथड होगा अगर मैं इसको टू मास सिस्टम में कन्वर्ट कर लूं। अब इसको टू मास सिस्टम में कन्वर्ट कर लो, कैसे करूंगा टू मास सिस्टम में कन्वर्ट, ये ले भाई, बड़े अच्छे हैं दोनों, क्यों इक्वल हैं, कोई पोजीशन नहीं निकालनी इसके सेंटर ऑफ मास के लिए। सीधा आंसर आ गया टू एम फोर एम, बीच का डिस्टेंस ए, बताओ क्या चाहिए तुम्हें और, बीच का डिस्टेंस ए और बाई और बाई ये ले ए बाई टू पे इसका क्या होगा, नहीं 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 नहीं, गलत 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 गलत, ए बाई टू पे थोड़ा होगा, ये दोनों बराबर थोड़ा है, ये टू एम है और ये फोर एम है, करो अब करना पड़ेगा, कोई बात नहीं, करते हैं। ये डिस्टेंस यहाँ से निकालते हैं नीचे से, आपकी मर्जी है नीचे से निकालना ऊपर से निकालना, अभी मैं आपको समझा रहा हूँ, जहां से मर्जी निकाल। वो बोल रहा है सेंटर ऑफ मास बता, मैं नीचे से बताऊं या ऊपर से बताऊं, क्या फर्क पड़ेगा उससे। और जिसको जी अगर मैंने नीचे से बताया और वो पूछ रहा है सर ऊपर से कैसे निकालेंगे, तो वो बेवकूफ़ है या नहीं है बताओ। जब नीचे का पता चल गया तो अपने आप ऊपर का पता चल जाएगा। देखो मैं सीधा लिख रहा हूं क्या, टू एम नहीं, क्या लिखूंगा, फोर एम into A divided by six M, दोनों मासिस का सम, क्वेश्चन खत्म, एम एम कट गया, two by three A, two by three A is the answer, two by three A is the answer. अब जस्ट इमेजिन कि अगर इसको कोऑर्डिनेट से करना होता तो क्या क्या करते और कितना कितना सिरकपाई हो जाती है हमारी। आप बताओ, करना कोई टफ थोड़ा है, करना कोई टफ नहीं है। मैं आपको सिखाता हूं कैसे करेंगे, मैं आपको सिखाता हूं कोऑर्डिनेट से कैसे करेंगे। कोऑर्डिनेट से करना होता तो सबसे पहले यहां एक्सिस बनाओ, कहीं पे भी बनाओ, ये कोई जरूरी नहीं यहीं बनानी है, वाई एक्स, फिर इसके कोऑर्डिनेट लिखते जीरो कॉमा जीरो, फिर इसके कोऑर्डिनेट लिखते ए कॉमा जीरो, फिर इसके कोऑर्डिनेट लिखते, फिर इसके कोऑर्डिनेट लिखते ए कॉमा ए, इसके कोऑर्डिनेट लिखते जीरो कॉमा ए, फिर फॉर्मूला लगाते, चार मासिस है यहां, M one into X one plus M two into X two plus M three into X three plus, आप सोचो जरा, फिर एक्स कोऑर्डिनेट लिखता, फिर वाई सी एम निकालते और फिर आ जाके ये आंसर आना था। और मैं अभी आंसर बता दूं आपको क्या आएगा, एक्स आप करना कोऑर्डिनेट सिस्टम से, एक्स सी एम का आंसर आएगा ए बाई टू और वाई सी एम का आंसर आएगा, वाई सी एम का आंसर आएगा टू बाई थ्री ए। खत्म। एक ही बात हुई ना, बात तो एक ही हुई। मेरे को वो आंसर पता है तो मेरे को अपने आप, मुझे मालूम है मेरा सेंटर ऑफ मास यहां आया है, कितनी ऊंचाई पे आया है, टू बाई थ्री पे आया तो ऊंचाई होगी वाई एक्सिस, और ये, ये कितना आया, जब हाई सेंटर इसका तो ए बाई टू आया, खत्म कहानी। एक और आपके दिमाग में डाउट हो सकता था, मैं आपको एक और क्या डाउट हो सकता था, क्या हम इसको नहीं ले सकते थे सर ऐसे, इन दो, इन दो को नहीं एक मास मान सकते, इन दोनों, इन दोनों का सेंटर ऑफ मास निकालना मुश्किल है या नहीं है बता, तो क्यों लूं ये वाला आंसर तो आएगा, ये भी तो टू मास सिस्टम बन जाएगा इधर से, थ्री एम थ्री एम बिल्कुल बनेगा, थ्री एम थ्री एम बिल्कुल बनेगा, लेकिन इसकी फिर कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, इसकी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, क्योंकि ये ए बाई टू पे थोड़ा आएगा, ये ए बाई टू पे नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। ये कहां आएगा वो भी आपको मालूम होना चाहिए, ये टू बाई थ्री ए पे आएगा, फिर इसका आधा आएगा। वो ऐसे भी कर सकते हो, वैसे भी कर सकते हो, सेम आंसर्स आएंगे। रेफरेंसेस को समझो, मैं जो आपको अभी बताई, आपको एक सिंपल बात मैंने अभी बताई बुक वाली, कि बताओ मेरी बुक कहां पड़ी है, तो उस दीवार से इतनी, इस दीवार से इतनी, रेफरेंस चेंज करो, सेंटर से इतनी, सेंटर से भी ले सकते हैं। तो ये हम सब बात समझेंगे, लोकेशंस किस तरह से बताई जाती हैं। कई बार स्टूडेंट्स को इन सब चीज़ों को अंडरस्टैंड करने में डिफिकल्टी आती है कि ये कोऑर्डिनेट कि इन्होंने अच्छे से कोऑर्डिनेट नहीं पढ़े होते हैं टेंथ क्लास में, उनको ये प्रॉब्लम आती है। ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। अभी तो सब काम टू डी, टू डी में चल रहा है, जब थ्री डी में आता है तो वो और ज़्यादा घबरा जाते हैं, ठीक है। तो लेकिन अंडरस्टैंड करने की कोशिश करो एक एक करके, ठीक है। तो ये क्वेश्चन यहाँ खत्म हुआ, नेक्स्ट करते हैं।
So this is the next question. घबराने के लिए 36 से 37 डिग्री उसने एंगल भी दे दिया। कोऑर्डिनेट सिस्टम से करना होगा तो सबसे पहले इसके कोऑर्डिनेट लिख दे भाई, जीरो कॉमा जीरो, एक्सिस भी बना के दी है क्वेश्चन वाले ने, जीरो कॉमा जीरो। इसको लेना होगा तो क्या लिखेंगे बताओ मुझे जरा, कितनी दूर है भाई यहाँ से ये, कितनी दूर है ये, ये, ये देखो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस चाहिए ना आपको, तो ये कितनी दूर है बताओ, ये दिया हुआ है आपको, सॉरी मैंने लिखा नहीं, ये 5 दिया हुआ है, 5 सेंटीमीटर, ठीक है, 5 सेंटीमीटर गिवन है ये, this is given, this 5 centimetre is given. तो ये कितना हो गया, 5 कॉस 37, 4 हो गया, तो इसके कोऑर्डिनेट क्या बन गए, 4 कॉमा 3, ये 3 होगा ना, साइन 37, 3 बाई 5, तो 4 कॉमा 3 ऐसे हो गए। फिर करो, फिर पूरे कोऑर्डिनेट आपको मिल जाएँगे उसके भी, तो कोऑर्डिनेट से वो आंसर निकल जाएगा। एक मेथड ये, दूसरा मेथड, दूसरा मेथड डी वाला, डायरेक्ट डिस्टेंस पता चलेगा उसका यहां से कितना है, ऐसे एंगल पे ही पता चलेगा डिस्टेंस, लेकिन वो वाला कौन सा, अगर मैं डायरेक्ट निकालूं डी वन, मतलब टू के जी से डिस्टेंस निकालूं, four into five divided by six, twenty upon six, ten upon three, खत्म खत्म, एक आंसर आ गया टेन अपॉन थ्री। मुझे किसी भी तरीके से बताना है, आपको समझना है बात को। एक कैलकुलेशन मैंने की किस तरह से, जिसमें एक्स सी एम और वाई सी एम निकालना पड़ेगा मुझे, और एक मेथड है मैं सीधा इधर ऐसे बताऊं, देखो इन बातों को जरा समझने की कोशिश करो प्लीज, ठीक है। एक मेथड है कौन सा, कि मैंने इसके कोऑर्डिनेट लिखे, जैसे लिखे जीरो कॉमा जीरो और फोर कॉमा थ्री, फिर मैं लिखूंगा two into zero X C M के लिए, एक्स सी एम के लिए क्या लिखूंगा, two comma two multiplied by zero plus plus four multiplied by four divided by six. X C M आ गया आपका कितना, एक्स सी एम आ गया sixteen upon six, sixteen upon six कितना होता है, सिक्सटीन अपॉन सिक्स हो गया eight upon three, X C M आ गया एट अपॉन थ्री। फिर निकालो वाई सी एम, फिर निकालो वाई सी एम, तो वाई सी एम जब निकालूंगा तो क्या लिखूंगा, Y C M is equal to क्या लिखूंगा बताओ, लिखूंगा टू इंटू जीरो, छोड़ दो मैं नहीं लिख रहा, four into three twelve, twelve upon twelve upon six, twelve upon six कितना हो गया, ट्वेल्व अपॉन सिक्स हो गया टू, टू, तो ये कोऑर्डिनेट बन गए, मतलब ये हो गया टू, ये हो गया टू और ये हो गया एट अपॉन थ्री। एक मेथड है ये, एक्सिस से डिस्टेंस बताए, एक मेथड है एक्सिस से डिस्टेंस बताए मैंने एग्जामिनर को कि भाई ये इतने डिस्टेंस पे मेरा, मेरा, मेरा सेंटर ऑफ मास लाई कर रहा है, इधर से इतना, इधर से इतना, इधर से कितना टू, ये लिख लो इधर टू, नहीं उल्टा लिखा, ये टू, ये एट बाई थ्री। और सेकंड मेथड क्या बताया, तब मैं ये वाला डिस्टेंस बताऊंगा, देखो तब मैं उसको ये वाला डिस्टेंस बताऊंगा भाई टू के जी से कितनी दूर है सेंटर ऑफ मास, ये, ये डिस्टेंस बताऊंगा, इसको डी वन बोल रहा हूं।
ठीक है, कितना आएगा, कितना आपको मालूम है, फोर इंटू फाइव, तब तो टेंशन ही नहीं ना, वो दूसरा दो सिस्टम्स हैं, ठीक है, टू मास सिस्टम वाला, तो टू मास ही है यहाँ, यहाँ तो कोई कन्वर्ट भी नहीं करना पड़ रहा, तो टू इंटू, सिर्फ एंगल से डर जाता है इंसान कि भाई कैसे निकालेंगे, कुछ भी नहीं है। वो वाला मेथड भी कौन सा मुश्किल है जो पहले सिखाया आपको, तो four into divide by six कितना आया, twenty upon ten upon three, ten upon three. अब देखो ये डी वन आ गया टेन बाई थ्री, ये हमने निकाल लिया। अब कोई पूछेगा सर पहले आपने निकाला X C M eight by three, Y C M two, ठीक है, ये निकाला, और अब आप बोल रहे हो T one equal to this, तो आंसर क्या है भाई? ये आंसर है, ये मैंने आपको पहले बताया, बताने के तरीके बहुत से हैं, लेकिन अब पेपर में ऑब्जेक्टिव आया है, मान लो अगर मैं कॉम्पिटिटिव की बात करूं वहां तो ऑप्शंस होती हैं, अब ऑप्शन है तो वो कुछ भी पूछ सकता है आपको, ये डी वन के बारे में भी पूछ सकता है और ये भी पूछ सकता है, फिर मैं क्या करूं भाई, मैं तो फंस गया। तो अगर आपको एक्ससीएम वाईसीएम मालूम है तो क्या आप ये डी वन नहीं निकाल सकते? और क्या आपको डी वन मालूम है तो क्या आप एक्ससीएम वाईसीएम नहीं निकाल सकते? बिल्कुल निकाल सकते हैं। डी वन अगर मुझे मालूम है ये डिस्टेंस है सेंटर ऑफ मास का, this is the centre of mass, इसका कॉस कंपोनेंट लो, इसका कॉस कंपोनेंट लो, इसका साइन कंपोनेंट देखो, देखो अपने आप आंसर आ जाएगा। और इसका अंडर रूट ऑफ, ये देखो ना, ये क्या है एक्ससीएम, ये क्या है वाईसीएम, ये इधर ट्रायंगल बनी, इस पे पाइथागोरस लगाओ, क्या D one equal to under root of XCM का स्क्वायर प्लस वाईसीएम का स्क्वायर आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? और आएगा, बिल्कुल आएगा, आप देखो करके यही आंसर आएगा। और दूसरी कहानी, क्या डी वन मालूम हो तो ये निकाल सकते हैं? बिल्कुल। एक्ससीएम की वैल्यू निकालो, एक्ससीएम की वैल्यू निकालो, क्या होगी वो, D one cos thirty seven upon, sorry thirty seven degree, thirty seven degree कितना होता है, फोर बाई फाइव, तो ten by three into four by five करो, देखो यही आंसर आएगा, बिल्कुल आएगा। और आप, आप D one sine thirty seven करो, D one sine thirty seven करो, डी, चलो वो मैं कर देता हूं, D one sine thirty seven three by five, देखो आंसर थ्री थ्री कट गया, टू आंसर यही था, वाई सी एम खत्म हो गया। ऐसे ही है सब कुछ, कुछ नहीं, कॉन्सेप्ट अपने बिल्ड करोगे नहीं जब तक, तो तब तक काम नहीं बनेगा। मैंने आपको एक हर क्वेश्चन को दो दो तीन तीन मेथड से बता दिया कैसे करना है, तो आपको पूरी प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। मैथमेटिक्स की पूरी गेम है, आपको ये छोट स्मॉल, कोई ज़्यादा टफ मैथमेटिक्स नहीं है, सिंपल मैथमेटिक्स है, बट कईयों के अगर कॉन्सेप्ट्स पीछे से ना बेसिक्स क्लियर हों तो उनको प्रॉब्लम आती है, तो develop your basics. This is the next question, three D में घुस गए हम अब, ठीक है। इसका सेंटर ऑफ मास आपको बताना है, अब इस बात को जब अंडरस्टैंड करना है ना आपने कि अब इसका सेंटर ऑफ मास हम कैसे कैलकुलेट करें, इस चीज का सेंटर ऑफ मास कैसे कैलकुलेट करें थ्री डी, एक तो बड़ा सिंपल मेथड है, मैं आपको सिंपल बताता हूं कैसे। एक्सिस चूज कर लो, बिल्कुल बेसिक मेथड, लेकिन लंबा पड़ता है थोड़ा, इसको भी दो मेथड से करवाने वाला हूं, ठीक है, आपकी मर्जी है जिस मर्जी मेथड से करो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो लेकिन ये देखो, अब मैं इसकी एक्सिस बनाने लगा हूं। एक्सिस देखो कहां बनाते हैं हम, ये देखो मैंने आपको वेक्टर्स में भी बताया हुआ है ये थ्री डी वाला कि कैसे चलता है, ये ये हो गया, ठीक है। अब आप देखोगे ध्यान से, ये बन गया। जब ये बनने के बाद इसको लिखो क्या, एक्स एक्सिस, इसको लिखो वाई एक्सिस, जिसको मर्जी जो मर्जी लिख सकते हैं, लेकिन हम ले रहे हैं एक्स वाई जेड, ठीक है। अब आपको हर एक के कोऑर्डिनेट पता होने चाहिए। ये सामने सामने ओरिजिन पे है, इसलिए क्या आएगा, zero comma zero comma zero, ये वाला, ठीक है। मैं सिर्फ बोलूंगा, मैं लिखूंगा नहीं, ठीक है, आप जरा आप नोट करते जाना। ये वाला मास, और फिर जब आप ऐसा लगा लोगे, छह मासेस हैं यहां, छह मासेस पे लगाओ, X one sorry M one X one plus M two X two plus M three X three plus M four X four plus M five X five plus M six X six upon total sum, सारे मासेस का सम। कितने हैं मासेस ये, ये हो गया ट्वेल्व, नहीं eight plus four twelve, twelve M, twelve M total mass है, डिनोमिनेटर में ट्वेल्व एम। ऐसे करके एक्स वाई जेड तीनों निकालो, X C M Y C M Z C M निकालो। दे ये एक लंबा मेथड है जो आप करने वाले हो, जिसमें मैं आपको सिर्फ बता देता हूं कि यहाँ जब मैंने आपको कोऑर्डिनेट बता दिया फिर बचा क्या, फिर कुछ भी नहीं बचा, फिर कुछ भी नहीं बचा आपको सामने सामने। ये एक्स एक्सिस पे लाई कर रहा है, जो एक्सिस पे लाई करते हैं उसके बाकी दो जीरो हो जाएंगे। देखो मैं आपको सिखाता हूं इसमें सिंपल मेथड भी। क्या इसके कोऑर्डिनेट क्या आएंगे, इसके कोऑर्डिनेट एक्स एक्सिस पे है, कितने डिस्टेंस पे, ए, ये क्यूब है जिसका साइड ए है, सॉरी मैंने बताया नहीं, A comma zero comma zero, fine. उसके बाद ये एक्सिस वालों को पकड़ो पहले, ये क्या होगा, zero comma zero comma A, zero comma A comma zero, fine. हमेशा के लिए याद रखो, ये सब ऐसी चीजें नहीं है जिसको आप बार बार कर सको। अब आप ध्यान देना, जो मेरी पीछे वाला ग्रीन प्लेन है ना, ग्रीन वाला प्लेन, वो कहां पे है, वो एक्स जेड प्लेन में है। किस प्लेन में है वो, सॉरी एक्स वाई प्लेन में है। एक्स वाई प्लेन में जो एक्स वाई, देखो ना ये वाला, मैं आपको बताता हूं, ये वाला, ये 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 कौन सी जगह है, ये एक्स वाई प्लेन में है। तो एक्स वाई प्लेन में है तो इसलिए ये जो आएगा ना इसका आंसर, ये वाला, ये वाला जो है, ये वाला मास, ये एक्स वाई प्लेन में लाई कर रहा है, इसलिए इसका आंसर जो आएगा उसमें सिर्फ एक्स वाई आएंगे, जेड नहीं आएगा। एक्स वाई आएंगे, जेड नहीं आएगा, जेड जीरो आएगा। तो कितना कितना डिस्टेंस आएगा एक्स एक्सिस से, तो A comma A comma zero, A comma A comma zero. Similarly ये किस प्लेन में है, ये किस प्लेन में है, ये है वाई जेड प्लेन में। वाई जेड प्लेन में है तो वाई जेड प्लेन में तो क्या नहीं आएगा, एक्स जीरो आएगा, तो लिखो x zero, x zero A comma A, ठीक है। क्या बच गया अब, ये वाला, ये किस प्लेन में, एक्स जेड प्लेन में, इसमें क्या आएगा, A comma zero comma A. एक बच जाता है, वो कौन है, ये वाला, ये किसी प्लेन में नहीं है, ये किसी प्लेन में नहीं है ना, एक्स वाई किसी भी प्लेन में नहीं है। आप ध्यान से देखो, इसलिए इसमें क्या आएगा, इसका डिस्टेंस आप देखो जरा, इसका डिस्टेंस, इसका डिस्टेंस कितना, एक्स एक्सिस है, एक्स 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 डायरेक्शन में कितना डिस्टेंस है इसका, एक्स डायरेक्शन में डिस्टेंस है इसका ए, वाई डायरेक्शन में कितना ऊपर की तरफ ये, ये हो गया वाई डायरेक्शन में कितना ए, ये भी ए था, ये भी ए, और, और बाहर की तरफ कितना निकला हुआ है, ये, ये कितना बाहर निकला हुआ है, बाहर की तरफ निकलने का मतलब हो गया जेड, तो कितना बाहर है जेड ए, तो तीनों आगे ए कॉमा, ये आपको आना चाहिए, मैंने पहले भी सिखाया है, ठीक है। आप बार बार एक्सपेक्ट नहीं करना कि मैं आप बार बार बताऊंगा क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं है, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, A comma A comma A. ये ऐसे मैंने सारे कोऑर्डिनेट लिख दिए, आप इसको कोऑर्डिनेट सिस्टम से करो, आराम से इसका रिजल्ट आपको मिल जाएगा। अब जरा अगर सिमेट्रिसिटी यूज करें इसकी और इसको टू मास सिस्टम में कन्वर्ट करें, मैं बताऊं आपको कैसे, आप देखो ये जो चार मासेस हैं चारों बराबर हैं, चारों बराबर हैं तो बिल्कुल इसके सेंटर में यानी कि ए बाई टू डिस्टेंस पे, कितना ए बाई टू, कहां से A by two, X direction में ए बाई टू और वाई डायरेक्शन में ए बाई टू डिस्टेंस पे, ठीक है, इसका सेंटर ऑफ मास होगा किसका, ये चार का, किस चार का, किस चार का, two M two M two M two M जो बाहर वाले हैं, ठीक है, जो मैंने ब्लू में जानबूझ के बनाए हैं, उसका एट एम आ गया, ठीक है जी, एट एम आ गया, एक बन गया एट एम, और एक वो अंदर वाला ग्रीन जो है ये वाला, ये वाला, ठीक है, ये अंदर की तरफ है, मतलब ये, ये वॉल आपकी कहां है, एक्स जेड प्लेन में, ये वॉल आपकी कहां है, ये वाला फेस आपका कहां है, ये आ गया बाहर की तरफ, ये बिल्कुल बाहर की तरफ, ठीक है। तो आपने, आपने क्या करना है अब, अब आपने समझना है, एक आ गया एट एम, नहीं आएगा समझ गए तो फिर आपको उसी मेथड से करना है आपको, लेकिन अब विजुलाइज यहां पे करने के लिए मेरे पास और कोई मेथड नहीं है, ठीक है। अगर ऐसे हम लाइव हों तो मैं आपको रूम की एग्जांपल दे देता कि अपने रूम को इमेजिन करके देख सकते हो। तो रूम की ये दो वॉल्स हैं सामने सामने वाली, ये रूम की दो वॉल्स हैं आमने सामने वाली, सिंपल बात आपको बता देता हूं, ये और ये पीछे वाली, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस हमें इन दोनों, इन दोनों के बीच में ही कहीं सेंटर ऑफ मास लाई करने वाला है पूरी फिगर का। ये, ये आ गया एट एम और ये आ गया फोर एम, ठीक है, एट एम और फोर एम इधर सेपरेट भी बना के दे रहा हूं। इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है उसको जेड मान लो, क्योंकि वो जेड एक्सिस ही डिसाइड करेगी। एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस हमें पहले से सिमेट्रिकल से पता चल चुका है कि वो A by two A by two है, वो A by two A by two है, मतलब क्योंकि एट एम कहां लाई कर रहा है, ए बाई टू पे, इस स्क्वायर को देखो ना, इस स्क्वायर की ये साइड ए है, ये भी ए है, तो ये डिस्टेंस कितना होगा, ए, ए बाई टू, ये भी कितना होगा, A by two. Similar is the condition with four M. तो इसलिए मत, इसका मतलब ये हुआ, ये जो लाइन मैंने ड्रॉ की है ना, कौन सी वाली, कौन सी वाली, एट एम और फोर एम को जो ज्वाइन कर रही है, वो उस लाइन के ऊपर कहीं पे क्या है, और वो जेड कंपोनेंट आपका डिसाइड करेगा। वो कैसे डिसाइड करेगा, दिस इज सो सिंपल, आपको बता दूं, आपने निकाल लिया हुआ है। एक्स सी एम कितना निकाला आपने, A by two. Y C M कितना निकाला आपने, A by two. Z C M कितना निकाला वो निकालना पड़ेगा थोड़ा सा। कैसे निकालेंगे, दैट वेरी सिंपल, आपको निकालना आता है, वो निकालना आपको आता है, मैं बताता हूँ। फोर से आपको डिस्टेंस लेना है, फोर से, क्योंकि आपको यहाँ से लेना है, एट से नहीं लेना, फोर से लेना है, क्योंकि जेड एक्सिस ये, ये डिस्टेंस निकालना है आपने, ये, ये कितना आएगा कि ये बाहर की तरफ कितना है आपका, कौन, जेड सी एम, ठीक है। तो जेड सी एम कितना आएगा, that will be equal to four into Z divided by twelve, four into Z, four into A, sorry, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस ए ही तो है, क्यों लिख रहा हूं जेड में, ए ही लिखो, four into A, four into A divided by twelve, A by three, A by three. तो it is as simple as that, A by three इसका आंसर आ गया और आपको निकल गए इसके तीनों ए बाई थ्री। अब कोऑर्डिनेट सिस्टम से करके देखो और देखो ये तीनों रिजल्ट आते हैं आपके या नहीं आते। तो ये सारी कहानी चलती है इन सब चीज़ों में। आपको मैंने ये क्यूब वाला क्वेश्चन भी करवा दिया, इसी तरह से सब क्वेश्चन इस तरह से आप सब कर सकते हो ट्राई, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर, ठीक है। इसके अंदर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। एक एग्जांपल और थ्री डी वाली आपको बना के दिखा देता हूँ। स्क्वायर पिरामिड कहते हैं इसको, जो मैंने बना रहा हूँ। इसकी हर एक साइड ए है, ठीक है, नीचे स्क्वायर है और ये एक मास यहाँ पे एम है, इसको पिरामिड कहते हैं। ये एम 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 एम। अब इसको भी टू मास सिस्टम मान लो। ये इन दोनों की दूरी, ये बेस और ये ऊपर कितना है, ये थ्री डी में डायग्राम है, ये नीचे बेस और ये ऊपर जो है क्या, ये ए, सॉरी, ये जो ये वाला मास है ऊपर वाला एम, ये कितना, इनका हाइट कित, कितनी हाइट पे ऊपर है, बिल्कुल सेंटर में होगा ये। अब यहाँ नहीं दिखाई देता सेंटर में, लेकिन ये बिल्कुल सेंटर पे होता है, मतलब ये है ना, इसके बिल्कुल सेंटर से ऊपर होगा। अब ऊपर कैसे दिखाऊं आपको, ठीक है, तो ऊपर होगा यहाँ बिल्कुल सेंटर पे, यहाँ से ऊपर, ठीक है। तो अब ये डिस्टेंस कितना है, ए, तो कहाँ पे होगा इसका सेंटर ऑफ मास, ये सेंटर ऑफ मास आ गया पहले इन दोनों का, ये आ गया फोर एम और ये आ गया एम, तो फोर और एम और एम के बीच में यहां पे आएगा, किसके पास होगा, फोर एम के पास, ठीक है। तो इसलिए इसका रिजल्ट क्या आएगा, इसका रिजल्ट आएगा M into A divided by five, A by five.
ए बाई फाइव ऊपर की तरफ और इसके बिल्कुल इधर सेंटर में, बस ये इसका सेंटर ऑफ मास हो गया। समझने की कहानी है, सब अच्छे से समझो। इसमें क्या देख रहे हैं हम कि कैसे हमने, कैसे हमने एक फोर, फाइव मास सिस्टम को हमने टू मास सिस्टम में कन्वर्ट किया। ये मेथडोलॉजी है इसके अंदर जो हम यूज़ करते हैं। Thank you very much.